नमस्कार, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। तो जैसे कि आपको पता है, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बना के आपको इन्फॉर्मेशन दी थी कि पंजाब के अंदर PSPCL या PSTCL की वैकेंसी आएगी और वो भी जेईएन की। तो वो बात सच हो चुकी है। अगर आपने वो मेरा वीडियो नहीं देखा तो वो वीडियो देख लेना, मैंने कुछ दिन पहले ही एक वीडियो बना के इन्फॉर्म किया था, क्योंकि मैं जो वीडियो बनाता हूँ वो किसी प्रूफ के आधार पे ही बनाता हूँ, ऐसे नहीं बनाता हूँ। तो अब वो वैकेंसी, उसका एक शॉर्ट NOTIFICATION आ गया है और आपके लिए काफ़ी अच्छी न्यूज होने वाली है। जो कैंडिडेट पंजाब के अंदर जूनियर इंजीनियर या जेईएन बनना चाहते हैं और जिस चीज़ का काफ़ी दिनों से वेट कर रहे, तो वो आपका इंतजार अब खत्म हो गया है। पंजाब गवर्नमेंट ने, PSPCL डिपार्टमेंट ने अभी जस्ट कुछ टाइम पहले एक शॉर्ट NOTIFICATION जारी किया गया है, जो कि पंजाब का PSPCL मतलब Punjab state power corporation limited, जो कि पंजाब के अंदर जूनियर का रिक्रूटमेंट करेगी, जूनियर इंजीनियर का, तो उसका NOTIFICATION आ गया है। तो उस NOTIFICATION को हम डिस्कस करेंगे, जो शॉर्ट NOTIFICATION आया है उसमें क्या बात बताई है, कितनी पोस्टों पे रिक्रूटमेंट हो रहा है, फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहे हैं, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कुछ क्वालिफिकेशन में चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, तो और ये सब चीज़ हम डिस्कस करने वाले हैं पूरी पूरी बारीकी से, तो आप मेरे साथ बने रहे आखिरी तक। सबसे पहले बात करूं तो कितनी पोस्टों पे NOTIFICATION आया है, तो ये NOTIFICATION आया है ओनली जूनियर इंजीनियर का आया है 444 पोस्टों पे, मतलब करीब करीब 550 पोस्टों पे NOTIFICATION आया है। तो पंजाब के अकॉर्डिंग देखे जाए तो ये बहुत अच्छा NOTIFICATION है, कोई आपको दिक्कत नहीं है, वैकेंसी ना तो कम है ना ज़्यादा है, कुछ नहीं बोल सकते आप हम लोग, क्योंकि ये पोस्टें बहुत है, एक छोटा सा स्टेट है, 550 पोस्टें बहुत होती है जेईएन के लिए, अगर अदर स्टेट से कंपैरिजन करें तो, अगर हमारे राजस्थान वगैरह ऐसे स्टेट से कंपैरिजन करें तो बहुत सही है मेरे हिसाब से, क्योंकि ये NOTIFICATION आना ही था, काफ़ी टाइम हो गया, 21 के बाद अभी आया है, 4-3 साल निकल गए। अप्लाई डेट भी दे दी है शॉर्ट NOTIFICATION के अंदर। अप्लाई डेट है आपका 9 फरवरी से आपके फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं और लास्ट डेट रखी है इन्होंने 1 मार्च, 1 मार्च से पहले पहले आपको फॉर्म फिल करना है। तो अब मैं बात करूं, अभी ये शॉर्ट NOTIFICATION है, जैसे फुल NOTIFICATION आएगा तो उसका मैं अलग से वीडियो बना के आपको इन्फॉर्म करूंगा कि SELECTION PROCESS क्या रहेगा, एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, और भी अदर चीज़ है कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या रखे उन लोगों ने, पंजाबी जरूरी है या नहीं है, ये सब चीज़ें उस टाइम डिस्कस करेंगे। बट मैं आपको अभी एक चीज़ और बता दूं, जो क्वालिफिकेशन रखी, रखी गई है उसके अंदर सबसे पहले आपको पंजाबी पढ़ना लिखना और बोलना आना जरूरी है। मतलब ऐसा ही नहीं, अगर आप मान लो पंजाब के हो तो आपको पंजाबी पढ़ना भी आएगी, लिखना भी आएगी, बोलना भी आएगी, पर आप गवर्नमेंट को कैसे प्रूफ दोगे कि आपने पंजाबी पढ़ी है या लिखी है? तो इसके लिए आपके पास क्या होना चाहिए, टेंथ ट्वेल्थ जो भी बोर्ड वाली मार्कशीट है, चाहे टेंथ की है, चाहे ट्वेल्थ की है, चाहे आपकी डिग्री की मार्कशीट है, कोई भी है, तो आपके पास उसके अंदर पंजाबी सब्जेक्ट होना जरूरी है। मतलब ट्वेल्थ में अगर आपने बीटेक की है तो आपने ट्वेल्थ में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़ा है, पीसीएम लिया है, तो आप वहाँ पंजाबी तो ले ही नहीं सकते, ठीक है। बीटेक में पंजाबी वैसे नहीं होती है, तो इन दोनों में तो आपके पास पंजाबी है नहीं, तो मतलब आप कहाँ शो करोगे? आपकी दसवीं की मार्कशीट में तो आप शो करोगे कि हमने बोर्ड की क्लास के अंदर, बोर्ड की कक्षा के अंदर एक हमें जो रेपुटेड इंस्टीट्यूट होता है, हमारा बोर्ड होता है किसी राज्य का, वहाँ हमने थर्ड लैंग्वेज के रूप में पंजाबी पढ़ी है, मतलब हमारे पंजाबी में इतने नंबर आए हैं, तो इसका मतलब ये है कि हमें पंजाबी पढ़ना, लिखना, बोलना आती है, तभी तो हमारे ये नंबर आए, हमारे पास ये सब्जेक्ट था। तो मतलब आपके पास पंजाबी सब्जेक्ट होना जरूरी है। अगर बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो सीबीएसई बोर्ड या अदर बोर्ड से होते हैं, वो पंजाबी नहीं ले पाते हैं अपने टेंथ या ट्वेल्थ में ऐसे, तो वो लोग क्या करते हैं, बाद में पंजाब गवर्नमेंट का एक अलग से पेपर होता है, वो पंजाबी वहाँ पेपर में पढ़ना लिखना बोल के पास करते हैं, उसकी एक अलग से मार्कशीट बन के आती है, बोर्ड से एक सर्टिफिकेट आता है, मतलब आपके पास पंजाबी का नॉलेज है तभी वो आपको मिलता है। तो वो है आपके पास तो भी चलेगा, वेल एंड गुड है। अगर नहीं है तो अगर आपके पास आप फॉर्म नहीं फिल कर पाओगे, पंजाबी जरूरी है इसके अंदर, क्योंकि पिछली बार तो यही था। अभी डिटेल NOTIFICATION आना बाकी है, उसमें देखते हैं क्या होता है, चेंज किया है नहीं किया। मेरे हिसाब से नहीं किया है, क्योंकि पंजाब के अंदर पंजाबी, गुजरात के अंदर गुजराती, महाराष्ट्र के अंदर मराठी, ये कुछ स्टेट ऐसे हैं जो अपनी एसेंशियल लैंग्वेज रखते ही हैं, जिससे बाहर के अदर स्टेट के कैंडिडेट आउट हो जाते हैं, वो फॉर्म फिल ही नहीं कर पाते हैं, तो उनके, उनके स्टेट के कैंडिडेट होते हैं उनको इस चीज़ का बेनिफिट मिलता है। राजस्थान में क्या है, हिंदी है, यूपी में क्या है, हिंदी है, बिहार में हिंदी है, एमपी में हिंदी है, हरियाणा में हिंदी है। तो हिंदी तो हम सब लोग पढ़ते हैं टेंथ और ट्वेल्थ में, हमारी मार्कशीट पे लिखा होता है, तो हम कोई भी स्टेट में अप्लाई कर देते हैं, पर वहाँ ऐसा नहीं होगा। अब क्वालिफिकेशन की बात करूं तो इसके बाद इस बार क्या किया इन्होंने, डिप्लोमा अलाउ किया भैया। जो कैंडिडेट डिप्लोमा है, बीटेक है और बीएससी है। बीएससी कौन सा, नॉर्मल बीएससी नहीं भाई, BSc engineering, BSc engineering allow है, बीएससी नॉर्मल वाले नहीं है। तो ये कैंडिडेट अलाउ है। और इसके बाद आपके, आपके मिनिमम परसेंटेज साठ परसेंट मान के चलो आपका ये साठ परसेंट, और अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो पचास हो जाएगा, पचपन हो जाएगा, वो आपको इसमें डिस्कस या छूट मिल जाएगा। अभी डिटेल NOTIFICATION आने दो, तो साठ परसेंट आपके डिप्लोमा, बीटेक और बीएससी में है तो आप अलाउ है। अब बात कर लेते हैं कि पोस्टें कौन कौन सी है। तो इसमें जो पोस्टें और ब्रांच किस किस को अलाउ किया है, ब्रांच जो है हमारी इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और सिविल, तीन ब्रांचें इनको ये ली है, जिसमें इलेक्ट्रिकल हो गया, डबल ई हो गया, ईसी हो गया और सिविल हो गया, ये ब्रांचें हैं। तो इसमें जो पोस्ट निकलेगी वो किसकी निकलेगी, जेएन की, और सब स्टेशन जेएन, और जो सब स्टेशन ऑफिसर होता है, सब स्टेशन ऑफिसर वाला, उसकी पोस्टें हैं। तो इसमें मोस्टली अधिकांश पोस्टें होगी वो जेएन की होगी और उसमें इलेक्ट्रिकल वालों के लिए होगी मोस्टली पोस्ट। तो अभी इन्होंने ओनली चौवालीस, पाँच सौ चौवालीस पोस्टों के बारे में बताया कि इन पोस्टों पे रिक्रूटमेंट हो रहा है कि 9 तारीख से फॉर्म स्टार्ट है, तो ज-, कल परसों या आज सुबह तक इसका NOTIFICATION आ जाएगा, शाम तक जो भी होगा, तो उसका जैसे ही आएगा मैं डिटेल वीडियो बना के आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो अभी ये ही लेटेस्ट जो अपडेट थी, एक दो मतलब व्यूअर है हमारे जो वीडियो देखते हैं, उन्होंने कमेंट भी किया था कि भाई नहीं आएगा, नहीं आएगी NOTIFICATION, वैकेंसी नहीं आएगी। तो मैं क्या बोल दूँ, किसी को कुछ नहीं बोलना चाहता, बट हमें उम्मीद थी आएगी, उन्होंने उनको लगा कि नहीं आएगी, बट I, सबका फायदा, उनका भी फायदा, हमारा भी फायदा, जो देख रहे हैं उनका भी फायदा, नहीं देख रहे उनका भी फायदा। तो आपके जो दोस्त या फ्रेंड सर्किल में जो भी पंजाब प्रिपरेशन की, अ, तैयारी कर रहे हैं, जेएन की वेट कर रहे थे, उनको वीडियो सबको शेयर कर दो, ये वैकेंसी आ गई, अब अपनी तैयारी में लग जाओ। तो इसी तरह के लेटेस्ट न्यूज़ पाने के लिए, एग्जाम से संबंधित न्यूज़ पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।